Hello, welcome to my channel beauty horizon. तो आज मैं आपको चावल के बचे हुए पानी से फेशियल करना सिखा रही हूँ, वो भी घर पर। जो लोग घर पर फेशियल करना पसंद करते हैं, जैसे कि अभी शादियों का सीज़न आने वाला है, तो उनके लिए फेशियल बहुत अच्छा है, क्योंकि जो चावल का पानी होता है ये अमीनो एसिड, एंटीऑक्सीडेंट और मिनरल से भरपूर होता है और ये हमारी त्वचा की उम्र बढ़ने की प्रक्रिया को धीमा कर देता है या बिल्कुल ख़त्म कर देता है। तो चावल का पानी हमारी स्किन को नेचुरली ब्राइट करता है, शाइनी बनाता है और बहुत साफ़ और क्लीन बनाता है। अगर आपकी स्किन धूप की वजह से झुलस गई है या फिर सनटैन हो गई है तो उसको भी ये ट्रीट करता है। आपके फेस पर पिंपल्स हैं, एक्ने हैं, उनको भी ट्रीट करता है। तो चलिए जान लेते हैं कि चावल के पानी से हम किस तरह से फेशियल कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो आपको जिस चावल में सबसे ज़्यादा स्टार्च होता है वो वाला चावल आपको यूज़ करना है। तीन से चार चम्मच आप चावल ले लें और उसे एक कप एक कप पानी के अंदर आप अच्छे से भिगो कर रख दें दो से तीन घंटे के लिए। उसके बाद आप चावल से छानकर पानी को अलग कर लें और सबसे पहले फेशियल के सबसे पहले स्टेप में हम अपने फेस को साफ़ करेंगे और उसको क्लीन करने के लिए हमें एक चम्मच चावल का पानी लेना है और एक चम्मच इसके अंदर शहद डालना है। दोनों को अच्छे से मिक्स कर कर कॉटन की सहायता से अपने फेस को अच्छे से साफ़ करें। दूसरे स्टेप में हमें क्या करना है, अपनी स्किन को थोड़ा सा स्क्रब करना है। इसके लिए आपको चाहिए ऑर्गेनिक गुड़। अगर आपको मिल जाता है तो ऑर्गेनिक गुड़ का थोड़ा सा पाउडर ले लें, दो चम्मच के करीब, और इसके अंदर आप थोड़ा सा चावल का पानी डालें, एक से दो चम्मच। जब ये अच्छे से पेस्ट बन जाए, अपने पूरे फेस पर, अपनी पूरी स्किन पर इसे लगाएं और दो तीन मिनट तक इसे अच्छे से मलें। फिर उसके बाद पाँच मिनट ऐसे ही छोड़ दें और फिर साफ़ पानी से इसे धो लें। तो ये हमारा दूसरा स्टेप हो गया। अब तीसरे स्टेप में हमें क्या करना है, फेस पैक तैयार करना है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको दो चम्मच बेसन लेना है और आधा चम्मच इसके अंदर हल्दी डालनी है और आपको एक चम्मच इसके अंदर शहद डालना है। इन तीनों को अच्छे से मिक्स करें और पेस्ट बनाने के लिए इसके अंदर चावल का पानी मिक्स करें। जब अच्छे से इसका पेस्ट बन जाए तो अपने फेस पर इसे अप्लाई करें। पंद्रह से बीस मिनट में ये अच्छे से सूख जाता है। तो पंद्रह से बीस मिनट रखें और फिर नॉर्मल पानी से इसे धो दें। उसके बाद आप अपना मॉइस्चराइज़र लगाना बिल्कुल मत भूलिएगा। जो भी मॉइस्चराइज़र आप लगाते हो, जो भी आपको सूट करता हो वो आप लगाएं। और अगर इस फेशियल के आप बहुत अच्छे रिजल्ट चाहती हैं तो इसे रात में करें, क्योंकि रात में अगर आप ये फेशियल करती हैं तो आपकी जो स्किन है कुछ घंटों तक धूप के संपर्क में नहीं आएगी और धूल मिट्टी के संपर्क में भी नहीं आएगी। तो ये फेशियल जब भी करें रात में करें, अगर आप इसके बहुत अच्छे रिजल्ट चाहती हैं तो। तो चलिए फिर मिलते हैं ऐसी ही एक और वीडियो के साथ। Bye bye.